हेलो एवरिवन, चुडे वी विल डिसकस अबाउट कंडिशन इन पास्ट, सव प्रथम आ फंक्षन ना उप्योग विशे माहेती मेडवशू, बुदकार नी कोई शरत दर्शावा माटे आ फंक्षन ना उप्योग थाई छे, याद राखो वाक्या माँ इफ हेड के अनलेस हेड ना उप्योग थाई छे, कोई वार वाक्या नी शरूआत हेड थी थाई छे, जियारे वाक्या नी शरूआत माँ इफ आपेलू होए, त्यारे तेनू गुजराती जो तो तेम थाई छे, इफ माँ हकार नो बाव रहेलो होई छे, तेजरी ते जियारे वाक्या माँ अनलेस नो यूज थाई होए, त्यारे तेहनू गुजराती जो नहीं तो तेम थाई छे, अने अनलेस माँ नकार नो बाव होई छे, नाउ लेट असी, सेंटेंस पेटन, मिद्रों यह सेंटेंस पेटन नी साथे साथे, आपड़े एकजामपल पन समझ भाव प्रयात न करसू, आपिली सेंटेंस पेटन नी शरूवा आत्मा, इफ के अनलेस आपेलू छे, एचले के जियारे पना आपड़े वाक्या लखिये, त्यारे वाक्याने शर्व हुआतमा if के unless लखवू प्लस subject प्लस head प्लस past participle मित्रो past participle ये लिए क्रियापदनों बुत्क्रूदंद तो पच्छी क्रियापदनों बुत्क्रूदंद लखियू छे प्लस कर्मा त्यार बाद कौमा हसे आने बिजू सेंटेंस लखवानूँ छे बिजा सेंटेंस माटे नी वाक्य रचना आरीते छे करता प्लस एमे एमे एटले model अक्जिलियरीज एटले के तमारे वूड के कूड बहमाती गमेते एक लखवानूँ छे वूड पन लखी सकाए आने कूड पन लखी सकाए प्लस हेव प्लस पास पार्टिसिपल अब दी वर्ब एटले क्रिया पदनू बूद कुरुदंत प्लस अन्य सब्दो आरीते वाक्य रचना बनी सके लेट असी एक्जाम्पल इफ यू हेड इन्वाइटेड मी जो तम्हें मने आमंत्रन आप्यू होत तो आई वूड हेव कम टू यूर हाउस तो हूँ तमारा गरे आवयो होत सेकंड एक्जाम्पल अन्लेस यू हेड फॉलोवड माइडवाइस जो तम्हें मारी सलाहनी पालन करियू न होत यू वूड नॉट हेव गट सक्सेस तो तम्हें सफरता मेडवी न होत एक्जाम्पल थर्ड इफ आई हेड इनफ टाइम जो मारी पासे पूर्तो समय होत तो आई कुड हेव मेट यू तो हूँ तमने मड़े होत एक्जाम्पल फॉर इफ पीपल हेड स्टेड अट होम दूरिंग लॉक्डाउन लॉक्डाउन दर्मियान जो लोको गरमाज रोकाया होत तो गवर्मेंट कुड हेव कंट्रोल्ड स्प्रेडिंग ओफ दिसीज तो सरकार आ रोगना संक्रमन ने रोकी शकी होत एक्जाम्पल फॉइव तो तमें सारू परिणाम मेडवी शक्या नहोत एक्जाम्पल फॉइक्स हेड रोमा लर्ण्ट इंग्लिश वेल जो रोमा अंग्रेजी सारू सिखी होत तो शी वूड हैव गोट अगुड जोब तो तेनी ने एक सारी नोक्री मड़ी जात अज वाके रुट मा येड़त्थी थाहली छे हवे मितरो आज वाके रुटनामा एड लेके इन पास्ट मा पेसिव वाईज नी वाके रुटना समझी सु अहिए पण मितरो वाके रुटनानी साधे-साधे एक्जाम्पल समझवा प्रईट न कर सु तो आपने वदारे सारो ख्याला आउसे दरेक नूद्यान एक्जाम्पल पर हसे पची वाक्य रेतना समझीजू आपेला एक्जाम्पल मा एक्टिव ओईज आपेलू छे जे आप रमाणें से इफ रोनक हैड इनफ मनें जो रोनक पासे पूर्ता रूपिया होत तो ही वूड हैव बोट अ न्यू हाउस तो तेने एक नवगर खरे दियू होत तो मित्रो चालो आप वाक्येनू पैसिव करिये पैसिव ओईज नी शरुवात आरीते छे इफ रोनक हैड इनफ मनें मित्रो तमने ख्यालावीज गए होसे एक्टिव ओईज माँ पैलू वाक्ये जहेम छे तेम नू तेम पैसिव ओईज माँ पैलू वाक्ये लखेलू छे एटले के आ प्रकार नी वाक्ये रचनामा एक्टिव नू पैसिव करिये त्यारे पहला वाक्यामा कोई पन फेरफार करवानों न थी हवे सेकेंड सेंटेंस एटले तम ने समझाई जसे कि अहीं या एक्टिवनू पेसिव थसे औने वाक्यामा फेरफार पन थसे तो चालो मित्रो सेंटेंस पेटन पन जुईता यसू आने साथे साथे एक्टिवनू पेसिव की विरिदे करवू एपन समझ सू एक्टिव वाक्यामा मित्रो करता पेला होए तो पेसिव वाक्यामा सू करवू पर से कर्मने लखवू पर से तो मित्रो वाक्यामा थी कर्मने की विरिदे शोदवू तो आपेला वाक्ये मा क्रियापद ने शु के कौने थी प्रस्ण पूछो तो कर्म मड़े तो चालो मित्रो एक्टिव ओईज मा बीजा नम्बनू जे सेंटेंस से एमा क्रियापद बहुट आपेलू छे तेने प्रस्ण पूछिए बोटेट ले शु खरीद दियू तो शु खरीद दियू अन्यू हाउस तो आपने कर्म मड़ी गयू तो जियारे पेसिव करवू होए तो पेला कर्म लखी शु अन्यू हाउस चालो मित्रो हवे फरी थी सेंटेंस पेटन तरफ द्यान कर्मा तो लख्यू पछिए एक्टीव अन्य पेसिव मां मॉडेल अक्जीलियरी लखवानू छे तो मॉडेल अक्जीलियरी लखी देशू वुड हैव बन्दे मां कोमन छे तो वुड हैव लख्यू हवे जियारे मित्रो वाक्येने पेसिव करिये ठ्यारे बीन लखवू पडशे अन्य बीन कर्यापची जे पंड क्रियापच होय एक्रियापच नूँ बूध कुरुदन लखवानू छे पंड सारी वाते छे के आप्रकार ना एक्टिव वोईज माँ पंड क्रिया पतनू बूदक्रुदंत जापेलू होई छे अने ज्यारे पैसिव करता होई त्यारे बूदक्रुदंत पची बाई लखवानू छे अने बाई पची करतानी कर्मवी बकती चालो मित्रो पैसिव वोईज नो आखू वाक के समझी लईए इफ रोनक हैड इनफ मनी अन्यू हाउस वोड हैव बिन बॉट बाई हीम सेकंड एक्जमपल एक्टिव वोईज हैड दे स्टूदंस कम्प्लीटेड होमवर्क जो विद्यार थी हो ये होमवर्क पुरू करियू होत तो टीचर वुड नोट हैव कॉल्ड देर पेरेंट्स तो टीचर ए तेमना पेरेंट्स ने बोला वेया ना होत चालो मित्रो आव वाक्चे नो पैसिव कर्सू हमनात समझिया तेरी ते पहला वाक्चे मा कोई फेरफार नहीं करिये जेम छे तेमनू तेमर लगसू हैड द स्टूदंस कम्प्लीटेड होमवर्क हवे भीजू वाक्चे जे छे एनू पैसिव कर्सू तो पहला सू कर्शू क्रिया पदने शू के कौने थी प्रस्ण पुच्छू तो आपेला वाक्चे मा कॉल्ड क्रिया पद छे कॉल्ड इटले बोलावू कौने बोलाव से तो देर पेरेंट्स तो देर पेरेंट्स कर्म छे तो आपने एने सव उप्रथम लग्षू Their parents would not have been called by teacher Had the students completed homework Their parents would not have been called by teacher Let us see, third example Active voice Unless Kohli had played well जो Kohli सारू रम्यू न हो तो India could have lost the match तो भारत मैच हारी जात चालो आनों पेसिव कर सू पहला बाके मां कोई फिरफार न थी Unless Kohli had played well Object सूझे, the match The match could have been lost by India Thank you